इस वीडियो के अंदर गाइस हम लोग रिव्यू करने वाले हैं IndMoney App का। जी हाँ, तो मैं आपको लाइव बताने वाला हूं कि कैसे आपको IndMoney App use करनी है। अगर आप इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं यहाँ पे इंडियन स्टॉक मार्केट में या फिर यूएस के स्टॉक मार्केट में, म्यूचुअल फंड्स में एफडी करना चाहते हैं, तो IND Money इसमें किस किस टाइप के हिडन चार्जेस वगैरह आपसे लेता है, प्लस कैसे आपको इन्वेस्टमेंट करनी है, क्या क्या चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है। तो गाइस ये सारी जानकारी मिलने वाली है आपको इस वीडियो के अंदर, तो पूरा वीडियो यहाँ पे जरूर देखिएगा। वीडियो की गाइस शुरुआत करने से पहले बताना चाहूंगा, मैंने ज्वाइनिंग करने की लिंक्स आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखी है, जहां से आपको एक्सक्लूसिव कुछ रिवॉर्ड्स वगैरह भी देखने को मिल जाएंगे। अब देखिए गाइस, डायरेक्टली ऐप के ऊपर जाने से पहले मैं आप लोगों को यहाँ पे चीजें बताना चाहूंगा, क्योंकि कई लोगों का कंफ्यूजन ये होता है कि IndMoney App safe है कि नहीं है। तो देखिए इसकी जो शुरुआत है वो 2019 के अंदर हुई थी। इसके पास में प्रॉपरली सेबी का लाइसेंस है इंडियन डीमैट अकाउंट के साथ में, और आपके जितने भी शेयर्स होते हैं, सिक्योरिटीज होती है, वो सारी सीडीएसएल अकाउंट के, जो कि अल्टीमेटली गवर्नमेंट के पास में ही स्टोर होती है। वहीं पे अगर मैं म्यूचुअल फंड्स की बात करूं तो वो भी डायरेक्टली आपके डीमैट अकाउंट के अंदर ही यूनिट्स क्रेडिट्स होते हैं, और अगर आप डीमैट अकाउंट नहीं खुलवाते हैं तो आपकी यूनिट जो है एएमसी कंपनीज के पास में रहती है, ना कि IndMoney App के ऊपर। साथ में गाइस इन्होंने यूएस स्टॉक मार्केट के लिए जो है ड्राई वेल्थ के साथ में पार्टनरशिप कर रखी है, जो कि यूएस का लीडिंग स्टॉक ब्रोकर है। प्लस वहां पे भी अगर लेट सपोज कल को IND Money या ड्राई वेल्थ यहाँ पे बैंकरप्ट वगैरह हो जाते हैं तो यूएस का जो रेगुलेटर है एसआईपीसी, वो आपको पाँच लाख डॉलर तक का यहाँ पे इंश्योरेंस प्रोवाइड करता है। साथ में गाइस जो बैंक की एफडी होती है वो डायरेक्टली बैंक के साथ में होती है, जहाँ पे आरबीआई का डीआईजीसी आपको पाँच लाख रुपए का इंश्योरेंस देता है। साथ में अगर मैं पी टू पी की भी बात करूँ तो इन्होंने फेयर सैंड के साथ में पार्टनरशिप कर रखी है, जो कि एक आरबीआई का regulate P to P lending platform है। तो अगर आप वैसे ओवरऑल देखेंगे तो मोस्टली आपको उसके अंदर सारे प्रोडक्ट यहाँ पे सेफ है, उसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो डेफिनेटली IndMoney App को आप यहाँ पे सेफ कंसिडर कर सकते हो। अब देखिए गाइस, ज्वाइन करने से पहले मैं आप लोगों को पहले इसकी प्राइसिंग और यहाँ पे कॉस्ट का स्ट्रक्चर बताना चाहूंगा। अगर आप इंडियन स्टॉक्स के अंदर अपना डीमैट अकाउंट खुलवाना चाहते हो तो यहाँ पे ओपनिंग फीस जीरो है, एएमसी फीस भी यहाँ पे जीरो है। इक्विटी ब्रोकरेज की बात करूं, यानी कि किसी भी शेयर को अगर आप बाई करना चाहते हो तो पॉइंट जीरो फाइव परसेंट या फिर twenty rupees of the order value लगता है यहाँ पे, मतलब दोनों में से जो भी हायर होगा। वहीं पे अगर मैं एफ एन ओ यानी कि फ्यूचर एंड ऑप्शन की बात करूं, जहाँ पे ट्रेडिंग वगैरह होती है, तो वहाँ पे ट्वेंटी रुपीज़ पर ऑर्डर आपका लगने वाला है। तो इसको अगर आप कंपेयर करोगे इंडिया के जितने भी लीडिंग डिस्काउंटेड ब्रोकरेज हाउस है उनके साथ में, तो डेफिनेटली काफ़ी अच्छा आपको ऑप्शन प्रोवाइड करता है IndMoney App. वहीं पे अगर मैं यूएस स्टॉक्स की यहाँ पे बात करूं तो ओपनिंग फीस जीरो है, एएमसी फीस भी यहाँ पे जीरो है। लेकिन किसी भी शेयर को जब आप बाय करेंगे या फिर सेल करेंगे तो यहाँ पे ये ब्रोकरेज चार्ज करता है point one five percent of the order value. साथ में गाइस ये एक प्लेटफॉर्म फीस भी चार्ज करता है। जब आप अपने आईएनआर को डॉलर के अंदर कन्वर्ट करने के लिए डिपॉजिट करते हैं तो पॉइंट सेवन फाइव परसेंट या फिर थाउजेंड रुपीज़ की मैक्सिमम इस पर कैपिंग लिमिट है।
प्लस जो म्यूचुअल फंड्स है, जो फिक्स्ड डिपॉजिट है, जो पी टू पी है, वो एकदम absolutely free of the cost है। वहाँ पे कोई भी चार्ज वगैरह नहीं करता है, सारे के सारे ये कमीशन फ्री प्रोडक्ट्स है। इस यहाँ पे मैं आ चुका हूँ अपनी IndMoney app के ऊपर। तो देखिए सबसे पहले आपको ऐप के अंदर कुछ यहाँ पे सेटिंग्स और सेटअप करना पड़ेगा। तो सबसे पहले यहाँ पे आपको अपनी एक ईमेल आईडी लिंक करानी पड़ेगी। तो देखिए गाइस, IndMoney App के अंदर एक आईएनडी ऑटो ट्रैक करके फीचर होता है, जिसके अंदर आप अपनी जीमेल आईडी यहाँ पे सिंक वगैरह करा सकते हैं। इससे क्या होगा, आपकी जीमेल आईडी से जितने भी यहाँ पे डीमेट अकाउंट मान लीजिए आपने कहीं और ओपन करा रखा है या किसी म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट कर रखा है, अगर आपके पास में क्रेडिट कार्ड है तो उससे रिलेटेड जो भी फाइनेंशियल इन्फॉर्मेशन होती है उसको ये एक्सेस कर पाता है और आपको टाइमली बेसिस पे सारे अलर्ट्स वगैरह ये प्रोवाइड कर पाता है। अब इसकी गाइस अगर आप डैशबोर्ड के ऊपर जाएंगे नीचे की साइड में, तो यहाँ पे आपको मल्टीपल टाइप के जो यहाँ पे फीचर्स दिखने वाले हैं। तो गाइस सबसे सबसे पहले हम लोग शुरुआत करते हैं होम के साथ में। तो गाइस यहाँ पे ये सिंपली तरीके से आपको अपनी नेटवर्थ असेट्स बताता है, जिसके अंदर आपके जितने भी इक्विटी शेयर्स है, आपके जितने भी म्यूचुअल फंड्स है, आपके यूएस के स्टॉक्स है, आपकी एफडी है, आपका लाइफ इंश्योरेंस है, आपकी बैंक के अंदर जो बैलेंस है, ये सब कुछ क्यूमुलेटिव करके आपको अपनी एक नेटवर्थ बताएगा कि एटलीस्ट आपकी पर्सनल ये वाली जो है नेटवर्थ है, जिसके अंदर आपकी सारी की सारी असेट्स यहाँ पे शामिल है। अब गाइस इसको अनेबल करने के लिए आपको हर सेगमेंट के अंदर सबसे पहले डेटा इंसर्ट करना पड़ेगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं हम लोग सिंपली आईएनडी स्टॉक्स के साथ में। तो गाइस जैसे मैंने बताया था कि आईएनडी जो स्टॉक्स है यहाँ पे आप अपना एक इंडियन डीमैट अकाउंट वगैरह खुलवा सकते हैं, फ्री ऑफ the cost है, कोई भी आपसे चार्ज वगैरह ये नहीं लेगा। बस जो चार्जेस है वो केवल ब्रोकरेज के थ्रू लेता है जब भी किसी शेयर को आप बाय करना चाहते हैं। तो गाइस जैसे आप अपना डीमैट अकाउंट यहाँ पे केवाईसी वगैरह कंप्लीट करेंगे, आपका डीमैट अकाउंट खुल जाएगा। तो सबसे पहले यहाँ पे आपको अपने वॉलेट के अंदर जो है बैलेंस डालना पड़ेगा, और बैलेंस डालना काफ़ी आसान है। सिंपली तरीके से किसी भी यूपीआई ऐप के थ्रू, फ़ोन पे हो गया, पेटीएम हो गया, जी पे हो गया, उसके थ्रू आप यहाँ पे फंड डिपॉजिट कर सकते हो। गाइस एक बार जैसे आपका यहाँ पे सिंपली तरीके से फंड डिपॉजिट हो जाता है, ये आपके वॉलेट के बैलेंस के अंदर आ जाएगा। और यहाँ पे आपको इंट्राडे का भी ऑप्शन मिलता है, जिसके अंदर आपको फाइव एक्स तक का आप पोजीशन यहाँ पे ले सकते हैं, जो भी आपका वॉलेट का बैलेंस होगा। इंट्राडे का मतलब होता है कि सेम डे के ऊपर किसी शेयर को बाय करना और सेम डे के ऊपर सेल आउट करना। अब गाइस किसी भी शेयर को अगर आपको बाय करना है तो सिंपली तरीके से यहाँ पे आपको सर्च की टैब मिल जाने वाली है। जिस भी शेयर को आप सर्च करना चाहते हो वो आप सर्च कर सकते हैं। एग्जाम्पल के लिए जैसे कि मैं यहाँ पे टाटा स्टील लिमिटेड को उठा लेता हूँ, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं नीचे आपको तीन टाइप के ऑप्शन मिलने वाले हैं, सेल का मिलने वाला है, बाय का मिलने वाला है, एसआईपी का मिलने वाला है। तो किसी भी स्टॉक को अगर आप यहाँ पे जो है बाय करना चाहते हो, बाय के ऊपर क्लिक करना है। अब यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, इन्वेस्टमेंट और इंट्राडे। इंट्राडे का मतलब होता है सेम डे के ऊपर बाय करना, सेम डे के ऊपर सेल करना, ये एक ट्रेडिंग का पार्ट होता है। लेकिन अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए, मीडियम टर्म के लिए इन्वेस्टमेंट लगाना चाहते हो तो हमेशा आपको इन्वेस्टमेंट करनी है। तो यहाँ पे सिंपली आपको जो यहाँ पे क्वांटिटी डालनी है, एक शेयर की प्राइस एक सौ बीस रुपये है, तो उसके अकॉर्डिंग आप अपनी क्वांटिटी डाल करके यहाँ पे ऑर्डर वगैरह एग्जीक्यूट कर सकते हो। साथ में गाइस यहाँ पे आपको लिमिट ऑर्डर का भी सेक्शन देखने को मिल जाता है। तो अगर आप किसी स्टॉक को मान लीजिए अपनी प्राइस के ऊपर खरीदना चाहते हैं, मान लीजिए जब ये स्टॉक्स एक सौ पंद्रह रुपये का आ जाएगा तब मेरा ऑर्डर एग्जीक्यूट होना चाहिए। तो इस टाइप की अगर आप टर्म्स एंड कंडीशन लगाना चाहते हैं तो यहाँ पे आप लिमिट ऑर्डर भी सिंपली तरीके से लगा सकते हो। इसके अलावा गाइस यहाँ पे आप लाइव ट्रेड्स के ऊपर जैसे क्लिक करेंगे तो मार्केट के अंदर कितने लोग बाय करना चाहते हैं, कितने लोग सेल करना चाहते हैं, तो पूरी आपको मार्केट की यहाँ पे डेप्थ वगैरह दिख जाती है। इसके साथ में गाइस अगर आप एक सिस्टमेटिक वे के अंदर मंथली बेसिस पे या फिर डेली बेसिस पे इन्वेस्ट करना चाहते हो तो यहाँ पे सिंपली तरीके से आपको एक एसआईपी का भी ऑप्शन मिल जाता है, जहाँ पे आप देख सकते हैं आप मंथली, डेली और वीकली बेसिस पे किसी भी स्टॉक को यहाँ पे बाय कर सकते हैं। और ये काफी अच्छा फीचर है। कई सारे जो डिस्काउंटेड हमारे ब्रोकर है इंडिया के अंदर ये आपको ऑप्शन प्रोवाइड नहीं करते हैं, तो IND money ये आपको तीनों तरीके से ऑप्शन प्रोवाइड करता है। तो अगर आप एक सिस्टमेटिक वे के अंदर किसी भी पर्टिकुलर कंपनी का स्टॉक बाय करना चाहते हो तो ये बहुत ही अच्छा यहाँ पे ऑप्शन है। साथ में यहाँ पे आप ऑटो पे भी सेट कर सकते हो, मतलब बार बार आपको बैलेंस सेट करने की जरूरत नहीं है। जैसे आपकी एसआईपी एग्जीक्यूट होगी अपने आप ही आपके अकाउंट, बैंक अकाउंट से जो है बैलेंस वगैरह डेबिट हो जाएगा। इसके अलावा गाइस आपकी जो भी होल्डिंग्स होगी वो आपको माई होल्डिंग्स के अंदर सिंपली तरीके से दिखाई देगी और जो भी आज आपने शेयर बाय या सेल किया है उसकी जो पोजीशंस होगी वो सारी आपको टुडे पोजीशन के अंदर दिखाई देगी। इनिशियली आपका एफ एंड ओ यहाँ पे एक्टिवेट नहीं होता है, तो नॉर्मली केवल आप इक्विटी के अंदर बाय और सेल कर सकते हो या फिर इंट्राडे के यहाँ पे जो पोजीशन वगैरह ले सकते हो। इसके अलावा गाइस आईएनडी स्टॉक के अंदर आपको नीचे जो है स्टॉक के कलेक्शंस हो गए, बास्केट कलेक्शंस हो गए, प्लस यहाँ पे किस कंपनी ने कितने रिटर्न्स दिए, तो ऐसी कई सारी डिटेल्स यहाँ पे आपको एक ही स्क्रीन के सामने देखने को मिल जाती है, जिसमें आप अपना सिंपली तरीके से रिसर्च वगैरह कर सकते हो। साथ में गाइस आईएनडी स्टॉक के ऊपर ही यहाँ पे आपको ट्रैक your broker का भी ऑप्शन मिल जाता है। तो लेट सपोज अगर आपका किसी और कंपनी के साथ में यहाँ पे ब्रोकरेज अकाउंट वगैरह खुला हुआ है तो यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे आप अपने मल्टीपल डीमैट अकाउंट्स वगैरह जो यहाँ पे कनेक्ट करा सकते हो। तो यहाँ पे सिंपली तरीके से आपके जितने भी डीमैट अकाउंट है, जैसे जीरोधा पे हो गया, ग्रो पे हो गया, आप स्टॉक्स पे, एंजल वन पे, कहीं पे भी खुला होगा, ऑटोमेटिकली आपके सारे के सारे स्टॉक्स वगैरह आपका जो भी पोर्टफोलियो है वो सिंपली तरीके से यहाँ पे आपका ट्रैक होने लग जाएगा। इसके अलावा गाइस इसके अंदर जो दूसरा ऑप्शन है वो सिंपली तरीके से यूएस के स्टॉक्स का है। तो इसमें भी सबसे पहले आपको अकाउंट वगैरह केवाईसी वगैरह कंप्लीट करनी पड़ेगी। इसका कोई भी चार्जेस वगैरह नहीं होता है। जैसे आपका अकाउंट ओपन हो जाता है उसके बाद में आप यहाँ पे यूएस के स्टॉक्स वगैरह या फिर ईटीएफ्स के अंदर इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। अब गाइस यहाँ पे जैसे हम लोगों ने वॉलेट के अंदर बैलेंस डलवाया था वैसे यहाँ पे भी आपको जो है यूएस के अंदर बैलेंस दिखेगा, यानी कि डॉलर्स के अंदर सिंपली तरीके से बैलेंस दिखने वाला है। अब गाइस यहाँ पे फंडा क्या है, यहाँ पे अगर आप अपना पैसा वगैरह ऐड कराना चाहते हो तो सबसे पहले आपको एक फेडरल बैंक के साथ में अकाउंट ओपन वगैरह करना पड़ेगा। वो भी एकदम जीरो बैलेंस अकाउंट होता है, वहाँ पे आपको कोई भी चार्जेस वगैरह नहीं देना पड़ता है, ना ही कोई पैसा वगैरह रखना पड़ता है। वहाँ पे आपको फ़ायदा ये मिल जाता है कि जब आप अपने आईएनआर से डॉलर के अंदर चीज़ें कन्वर्ट करना चाहते हो तो वहाँ पे उसकी जो कॉस्ट है वो बहुत ही कम आती है। एग्जाम्पल के लिए मान लीजिए मैं पच्चीस हज़ार रुपये को यहाँ पे डॉलर के अंदर कन्वर्ट करना चाहता हूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हैं बहुत ही मेरी कम कॉस्ट आएगी। अगर मैं ट्रेडिशनल बैंक जैसे कि आईसीआईसीआई हो गया, एसबीआई हो गया, इनको यूज़ में लेता हूँ तो वहाँ पे मेरी फिक्स कॉस्ट जो है हज़ार से पंद्रह सौ रुपये तक की आती है, मतलब वन टाइम फीस। और यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे आप कितने भी पैसे ऐड कराओ तो उसके अकॉर्डिंग एक तो आपको बेस्ट एक्सचेंज रेट देखने को मिल जाएगी, प्लस नॉमिनल सी आपको जीएसटी फीस देनी है, और एक आईएनडी मनी का जो प्लेटफॉर्म फीस होता है जो मैंने स्टार्टिंग के अंदर बताया था, जिसकी मैक्सिमम कैपिंग लिमिट हज़ार रुपये थी, वो आपको सिंपली तरीके से देना पड़ता है।
तो इसके अंदर यहाँ पे आप देखेंगे IND money की प्लेटफॉर्म फीस आ गई, जीएसटी के चार्जेस आ गए, एक्सचेंज रेट आ गई। तो इस तरह से आप 1200 से 1500 रुपये जो है ट्रांसफर के ऊपर बचा सकते हो। तो यहाँ पे अगर आपको पैसा ट्रांसफर करना है, आईएनआर से डॉलर के अंदर कन्वर्ट करना है, तो बेस्ट यही रहता है कि आप फेडरल बैंक के साथ में इनका टाई अप हो रखा है, वहां पे आप अकाउंट खुलवा लीजिए। एक बार जैसे गाइस आपके यूएस स्टॉक के अकाउंट के अंदर यहाँ पे बैलेंस आ जाता है, उसके बाद में गाइस सिंपली आप किसी भी स्टॉक्स को बाय कर सकते हो। एग्जाम्पल के लिए मान लीजिए आप गूगल के स्टॉक्स यानी कि अल्फाबेट को यहाँ पे सिंपली बाय करना चाहते हो या एप्पल के स्टॉक्स को बाय करना चाहते हो, तो यहाँ पे आपको सिंपली स्टॉक यहाँ पे सर्च करना है। उसके बाद में गाइस यहाँ पे अगेन जैसे हम लोगों ने इंडियन स्टॉक मार्केट में देखा था वैसे यहाँ पे आपको नीचे जो है तीन ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। तो गाइस यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे सिंपली तरीके से आपको बाय का ऑप्शन मिल जाता है। और जैसे हम लोगों ने देखा था अगर आपको यहाँ पे क्वांटिटीज के अंदर बाय करने हैं तो बाय इन शेयर्स कर सकते हैं या फिर डॉलर्स के अंदर कर सकते हैं। यूएस स्टॉक मार्केट की खास बात यह है कि एक शेयर की प्राइस अगर 166 डॉलर्स है तो ऐसा नहीं है कि आपको 166 डॉलर से इन्वेस्ट करना है। मान लीजिए मैं केवल दो डॉलर यहाँ पे इन्वेस्ट करना चाहता हूँ या सिंपली एक डॉलर भी इन्वेस्ट करना चाहता हूँ, तो डेफिनेटली आप ये चीज़ें भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। प्लस यहाँ पे आपको ट्रिगर प्राइस का भी ऑप्शन मिल जाएगा, तो अगर आप अपनी मनपसंद प्राइस के ऊपर ऑर्डर को एग्जीक्यूट करना चाहते हैं, जो कि हम लोगों ने लिमिट ऑर्डर वाले जो है फीचर के अंदर देखा था इंडियन स्टॉक मार्केट के अंदर, तो वो चीजें भी आप यहाँ पे सिंपली तरीके से कर सकते हो। आपने गाइस अगर आप डॉलर की जगह रुपीस के अंदर यहाँ पे चीजें कन्वर्ट करना चाहते हैं, यहाँ पे आप देख सकते हैं अब यहाँ पे एप्पल के एक शेयर की प्राइस जो है तेरह हजार आठ सौ अस्सी रुपए है, लेकिन इतना पैसा अगर आप इन्वेस्ट नहीं करना चाहते, आप सिंपली पांच सौ रुपए हजार रुपए लगाना चाहते हो, तो वो चीजें भी आप यहाँ पे कर सकते हो। उसी तरह गाइस यहाँ पे आपको एक एसआईपी का भी बेसिकली ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। एसआईपी का जैसे मैं बताया था कि अगर आप सिस्टमेटिक वे के अंदर किसी भी यूएस के स्टॉक्स की कंपनी में इन्वेस्ट करना चाहते हो, जैसे हम लोगों ने इंडियन स्टॉक मार्केट में देखा था, तो यहाँ पे भी आपको मंथली और वीकली का ऑप्शन मिलेगा, डेली का ऑप्शन नहीं मिलेगा, लेकिन मंथली और वीकली का ऑप्शन मिलने वाला है। तो यहाँ पे भी गाइस आप अपनी एसआईपी की अमाउंट को सेट आउट कर सकते हो और यहाँ पे एक ऑटो पे लिमिट लगा सकते हो। ऑटोमेटिकली उस डेट के ऊपर आपकी जो है बैंक से पैसा डेबिट हो जाएगा और ऑटोमेटिकली वो आईएनआर से डॉलर के अंदर कन्वर्ट होकर उस पर्टिकुलर कंपनी के स्टॉक के अंदर यहाँ पे इन्वेस्ट हो जाता है। तो ये ऑप्शन भी काफी अच्छा है अगर आप सिंपली तरीके से यूएस के स्टॉक मार्केट या फिर ईटीएफ्स के अंदर जो एक सिस्टमेटिक वे के अंदर मंथली बेसिस पे इन्वेस्टमेंट वगैरह करना चाहते हो। इसी तरह गाइस यहाँ पे आपका जो पोर्टफोलियो होगा वो सिंपली तरीके से आपको माई स्टॉक्स के अंदर यहाँ पे दिखने वाला है। जो भी आपके पास में कंपनी के शेयर्स वगैरह हैं वो आपको पूरा पोर्टफोलियो दिखेगा, प्लस डेली बेसिस पे भी आपको यहाँ पे डे चेंजेस वगैरह दिखने वाले हैं। गाइस अगर मैं यूएस के स्टॉक मार्केट की टाइमिंग्स की बात करूँ तो ये शाम को सात बजे खुलता है इंडिया के टाइमिंग के अकॉर्डिंग और ऑलमोस्ट जो है रात के एक से दो बजे तक यहाँ पे चलता है, लेकिन आफ्टर मार्केट भी आप सिंपली तरीके से यहाँ पे ऑर्डर्स वगैरह लगा सकते हो। अगला गाइस जो हमारा ऑप्शन है वो सिंपली तरीके से म्यूचुअल फंड्स का है। अब म्यूचुअल फंड्स में भी गाइस यहाँ पे आपको दो मेथड मिल जाते हैं। अगर आपने कहीं पे भी इन्वेस्ट कर रखा है तो उन म्यूचुअल फंड्स को आप यहाँ पे सिंपली तरीके से ट्रैक कर सकते हो। तो इन्होंने बेसिकली जो है एमएफ सेंट्रल ऐप के साथ में जो है टाइप कर रखा है। तो अगर आपके कहीं पे भी म्यूचुअल फंड्स है, यहाँ पे आप सारे के सारे म्यूचुअल फंड्स को जो है यहाँ पे ट्रैकिंग लेके आ सकते हो। तो देखिए जैसे यहाँ पे मैं बेसिकली रिफ्रेश करूंगा तो सिंपली एक ओटीपी जाता है और ओटीपी डालने के बाद में आपके जितने भी म्यूचुअल फंड्स है वो सारे के सारे यहाँ पे जो है रिट्राइव हो जाते हैं। मतलब सिंपली तरीके से आपने जो अकाउंट यहाँ पे IndMoney app के ऊपर क्रिएट कर रखा है उससे रिलेटेड मोबाइल नंबर से लिंक यहाँ पे जितने भी म्यूचुअल फंड्स होंगे, आपने कहीं पे भी क्यों इन्वेस्टमेंट ना कर रखी हो, सारी की सारी चीजें जो है आपको इसी ऐप के ऊपर वेरीफाई तरीके से मिलने वाली है। साथ में गाइस यहाँ पे आप एक्सटर्नल म्यूचुअल फंड्स को ट्रैक कर ही सकते हो। इसके साथ में अगर लेट सपोज किसी भी म्यूचुअल नए म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करना चाहते हो तो यहाँ पे आप एसआईपी भी कर सकते हो, वन टाइम भी कर सकते हो। और ये सारे के सारे जितने भी म्यूचुअल फंड्स हैं वो कमीशन फ्री है, आपको कोई भी कमीशन वगैरह यहाँ पे नहीं देना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे आपको इन्वेस्ट मोर, अगर किसी म्यूचुअल फंड में आपने इन्वेस्ट कर रखा है तो इन्वेस्ट मोर का आपको ऑप्शन दिख जाएगा, वन टाइम दिख जाएगा, एसआईपी दिख जाएगा और ये सारे के सारे zero commission based mutual funds है। प्लस इसके अंदर आप एसआईपी वगैरह भी कर सकते हो। गाइस एसआईपी के अंदर भी आपको वही सेम ऑप्शन दिखने वाले हैं। यहाँ पे आप डेली बेसिस पे भी कर सकते हो, वीकली, मंथली और क्वार्टरली। यहाँ पे आपको चारों ऑप्शन दिए गए हैं। ये मोस्टली जितने भी ऑप्शन हैं, जितने भी म्यूचुअल फंड्स इंडिया के अंदर ऐप्स वगैरह है, कोई भी आपको एटलीस्ट डेली बेसिस पे प्रोवाइड वगैरह नहीं करता है, जहां तक मुझे पता है। तो यहाँ पे ये बहुत ही अच्छा ऑप्शन है अगर आप डेली और वीकली बेसिस पे भी म्यूचुअल फंड्स वगैरह के अंदर इन्वेस्ट करना चाहते हो। प्लस यहाँ पे भी आपको ऑटो डेबिट का यहाँ पे ऑप्शन वगैरह देखने को मिल जाएगा, यानी ऑटोमेटिकली जब भी डेट होगी अपने आप ही आपके अकाउंट से वो पैसा वगैरह जो है डेबिट हो जाएगा। इसके बाद में गाइस हमारा जो नेक्स्ट ऑप्शन आता है वो आता है फिक्स इनकम का। तो यहाँ पे फिक्स इनकम में आपको मोस्टली जो है सारे के सारे बैंक्स की एफडी मिलने वाली है, जिसके अंदर फेडरल बैंक्स की आपको एफडी मिल जाएगी, बजाज फाइनेंस की एफडी मिल जाएगी और श्रीराम फाइनेंस की आपको एफडी मिल जाएगी। साथ में यहाँ पे आपको एक सेव प्लस करके भी ऑप्शन देखने को मिलने वाला है। ये बेसिकली पी टू पी का सेक्शन है। अगर आप लोगों को पी टू पी लैंडिंग के बारे में नहीं पता, हमारे सेपरेट वीडियो यहाँ पे चैनल वगैरह के ऊपर बने हुए हैं, तो प्लीज़ इस प्रोडक्ट के अंदर इन्वेस्ट करने से पहले उनको भी यहाँ पे जरूर देखिएगा। इसके अंदर रिस्क रहता है as compare to bank fix deposit, तो अगर आपको आइडिया नहीं है तो इस टाइप के प्रोडक्ट्स को आप इग्नोर वगैरह कर सकते हो। इसके अलावा गाइस किसी भी बैंक की अगर आप एफडी वगैरह के अंदर इन्वेस्ट करना चाहते हो तो यहाँ पे आपको हर जगह जो है बैंक अकाउंट वगैरह ओपन कराने की जरूरत नहीं है। यानी कि जैसे अगर मान लीजिए एनबीएफसी जैसे बजाज फाइनेंस में अगर आप एफडी वगैरह करना चाहते हो तो सिंपली तरीके से यहाँ पे आप एफडी वगैरह जो है अपना प्लान सेलेक्ट वगैरह करके कर सकते हो। इसके अलावा इस नेक्स्ट ऑप्शन यहाँ पे इंश्योरेंस का है। तो अगर आपके पास में किसी भी एग्जिस्टिंग कंपनी का हेल्थ इंश्योरेंस है या फिर टर्म प्लान वगैरह है तो वो चीजें आप यहाँ पे इंसर्ट वगैरह कर सकते हो, ताकि बेसिकली आपकी अच्छे से यहाँ पे जितनी भी पॉलिसीज वगैरह है वो सारी की सारी आप यहाँ पे जो है ईजी तरीके से आपको दिख जाती है एक ही स्क्रीन के सामने कि मेरे पास कितना हेल्थ कवर है, कितना लाइफ कवर वगैरह है। इसके अलावा इस अगला जो ऑप्शन है वो सिंपली सेविंग अकाउंट का है। तो यहाँ पे आपके जितने भी सेविंग अकाउंट है उन सभी को आप यहाँ पे ट्रैक कर सकते हो। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कनेक्ट अदर बैंक अकाउंट का भी यहाँ पे आपको ऑप्शन दिया गया है। तो आपको बार बार किसी भी अकाउंट का बैलेंस चेक करने की जरूरत नहीं है, एक बार आपको अकाउंट यहाँ पे लिंक कराना है और ये सारे के सारे सेफली तरीके से होते हैं। ऐसा नहीं होता कि आपके अकाउंट से पैसा वगैरह डेबिट हो जाएगा। तो यहाँ पे सिंपली तरीके से आप जो है किसी भी बैंक को सेलेक्ट करके उसको लिंक करा के उनका जो है बैलेंस वगैरह आप ट्रैक कर सकते हो। इसके अलावा इस अगला जो ऑप्शन है वो सिंपली तरीके से यहाँ पे मिनी सेव का है। तो ये देखिए क्या होता है, यहाँ पे आपको बेसिकली IND मनी को जो है अपनी परमिशन देनी पड़ती है, उससे वो एसएमएस का जो है आपका एक्सेस ले लेता है। तो यहाँ पे आप जो भी खर्चा करेंगे, मान लीजिए आपने अट्ठारह रुपये का कोई खर्चा किया तो उसके अंदर ये दो रुपये राउंड राउंड ऑफ कर देगा। तो आपके मंथली बेसिस पे जितने भी खर्चे हैं उनको यहाँ पे राउंड ऑफ करता जाएगा। फिर वो जैसे ही ये एक अच्छा खासा पैसा बन जाता है, मान लीजिए हज़ार रुपये हो गया, तो उसको सिंपली तरीके से आप जो है फिक्स डिपॉजिट वगैरह के अंदर यहाँ पे इन्वेस्ट वगैरह कर सकते हो। और साथ में इन पॉट्स को आप जो है स्टॉक्स के अंदर भी लगा सकते हो, यानी कि यहाँ पे आपके जितने भी राउंड ऑफ होते जाएंगे पूरे महीने के अंदर जो भी पैसा इकट्ठा होगा उसको या तो स्टॉक्स में या फिर फिक्स डिपॉजिट में आप इन्वेस्ट कर सकते हो। अगला गाइस जो ऑप्शन है वो सिंपली इंस्टा कैश का है। तो अगर आपको लोन वगैरह की रिक्वायरमेंट है तो ये आपको एक प्री अप्रूव जो है लोन का ऑफर वगैरह प्रोवाइड करता है। इंटरेस्ट रेट वगैरह सारी चीजें यहाँ पे लिखी होती है। अगर आप ये अवेल करना चाहते हो तो आप अवेल कर सकते हो, वरना इस चीज को आप इग्नोर करिएगा। अगला गाइस जो ऑप्शन है वो सिंपली क्रेडिट कार्ड का है। तो यहाँ पे जैसे मैं बताया था कि आपने अपनी ईमेल आईडी लिंक करा रखी है, प्लस आपने अपने एसएमएस का भी एक्सेस वगैरह दे रखा है, तो उसके थ्रू ये ट्रैक कर लेता है कि आपके पास में कितने क्रेडिट कार्ड है, प्लस उसकी जैसे यहाँ पे ड्यू डेट वगैरह आती है ये आपको सिंपली तरीके से अलर्ट्स वगैरह भी प्रोवाइड करता है। प्लस अगर आपके कार्ड के अंदर कोई हिडन चार्जेस है, कोई ज्वाइनिंग फीस है, एनुअल फीस है, अगर ऐसा कोई भी चार्ज वगैरह भी लगा हुआ है तो वो चीज़ें भी ये आपको सिंपली तरीके से बताएगा। इसके अलावा इस लास्ट ऑप्शन इसके अंदर आपको सिंपली तरीके से क्रेडिट स्कोर देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पे आपका जो भी क्रेडिट स्कोर है उसको आप सिंपली तरीके से रिफ्रेश वगैरह कर सकते हो। साथ में गाइस IndMoney App के ऊपर अगर मैं और एडिशनल फीचर की बात करूं तो यहाँ पे आपको एक फैमिली अकाउंट का भी ऑप्शन मिल जाता है। तो लेट सपोज अगर आप अपनी पूरी फैमिली की नेटवर्थ वगैरह यहाँ पे जो है कंबाइन करना चाहते हो, अपने और फैमिली मेंबर्स को ऐड वगैरह करना चाहते हो, तो वो ऑप्शन भी यहाँ पे सिंपली तरीके से आपको प्रोवाइड किया गया है। साथ में गाइस यहाँ पे एक आपको नॉमिनेशन सेंटर मिल जाएगा, जिसके अंदर एक ही सेंटर के अंदर जैसे आपने एक नॉमिनी ऐड किया तो वही नॉमिनी आपका म्यूचुअल फंड्स के अंदर, आपके फिक्स्ड डिपॉजिट्स के अंदर, आपके जितने भी स्टॉक्स हैं उन सभी के अंदर, तो सभी के अंदर वो अपडेट वगैरह हो जाता है। इसके अलावा गाइस आपकी जितनी भी टैक्स पीएनएल की रिपोर्ट्स होगी, आपका कितना कैपिटल गेन है, कितना कैपिटल लॉस है, पोर्टफोलियो की जो रिपोर्ट्स होगी वो भी सिंपली तरीके से आप यहाँ पे जो निकाल सकते हो। इसके अलावा गाइस रिसेंटली इन्होंने एक प्रायोरिटी सर्कल करके जो है अपग्रेड भी डाला है, जिसके अंदर IND मनी के जो एक्सपर्ट होते हैं वो आपको गाइड्स वगैरह करते हैं। पहले ये बेसिकली पेड फीचर हुआ करता था, लेकिन अब ये आप पे कुछ मेंबर्स वगैरह को ये फ्री ऑफ the cost वगैरह दिया जा रहा है। तो अगर यह ऑफर आपको भी मिलता है तो डेफिनेटली आपको भी ये चीजें अवेल करनी चाहिए। इसी के साथ में गाइस इसमें आपको वेरियस टाइप के जैसे होम लोन से रिलेटेड कोई कैलकुलेटर हो गया, एसआईपी कैलकुलेटर हो गया, ईएमआई कैलकुलेटर हो गया, टैक्स का कैलकुलेटर हो गया, तो ऐसी भी कई सारी चीजें यहाँ पे आपको सिंपली तरीके से देखने को मिल जाएगी। तो ओवरऑल बात करूँ तो भाई ये एक फाइनेंशियल टर्म्स में ये एक सुपर ऐप है जो आपको सारी की सारी चीजें जो है एक ही ऐप के ऊपर जो ये प्रोवाइड वगैरह करता है। देखिए गाइस अल्टीमेटली अगर मैं प्रोज की बात करूं तो पहली बात ये ये लीडर है यूएस स्टॉक इन्वेस्टमेंट वगैरह के लिए। मोस्टली इंडिया के अंदर जितने भी लोग हैं, सारे जो लोग हैं वो यूएस स्टॉक मार्केट के अंदर इसी ऐप के थ्रू इन्वेस्ट करते हैं। इंटरफेस एकदम कमाल का है, सारी चीजें आपको एक ही स्क्रीन के सामने देखने को मिल जाती है। इजीली आप सारे के सारे अपने एक्सटर्नल जो ब्रोकर्स है, चाहे स्टॉक्स है, चाहे म्यूचुअल फंड्स है, उन सभी को आप इंपोर्ट कर सकते हो। अपने सारे के सारे बैंक के बैलेंस को एक ही स्क्रीन के सामने दे सकते हो, अपने क्रेडिट कार्ड्स वगैरह को, उनकी पेमेंट डेट्स को, सभी चीज़ों को आप मैनेज कर सकते हो। कॉन्स की बात बताऊं तो वैसे कोई कॉन्स नहीं है, लेकिन हमें कई सारी परमिशन जो है इस ऐप को यहाँ पे देनी पड़ती है, तभी ये ऐप जो है ढंग से यहाँ पे काम करता है और आपके लिए जो है नेटवर्थ यहाँ पे निकाल के देता है। Guys hope you like this video, please subscribe channel. अगर आप लोगों के कोई भी डाउट्स है कमेंट बॉक्स के अंदर जरूर बताइए। Thank you guys, thank you very much.